नमस्कार, वर्ल्ड 360 डिग्री में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिलेश सुमन। तुर्की में हुए चुनाव में वर्तमान राष्ट्रपति रजब तैयब Erdogan जीत से वंचित रहे। रविवार यानी 14 मई को हुए राष्ट्रव्यापी चुनाव में उन्होंने अपने अन्य प्रतिद्वंदियों से ज़्यादा मत तो पाया, लेकिन जादुई आंकड़ा नहीं जुटा पाए, यानी कुल मतों के आधे से एक मत ज़्यादा नहीं जुटा पाए। इसकी वजह से उन्हें एक बार फिर मतदान का सामना करना पड़ेगा। तो क्यों महत्वपूर्ण है Turkiye का यह चुनाव? Turkiye का यह चुनाव दो कारणों से अहम है। पहला कारण यह कि Erdogan पिछले 20 सालों से सत्ता में है, वो फिर राष्ट्रपति बनते हैं या नहीं, यह महत्वपूर्ण होगा। दूसरा कारण, उनके प्रतिद्वंदी कमाल किलिचदारोग्लू हैं, जो तुर्की की मुस्तफ़ा कमाल पाशा की पार्टी के हैं, जिन्होंने तुर्की का एकीकरण किया था। उन्हें वर्तमान आधुनिक तुर्की का जनक माना जाता है। वर्तमान राष्ट्रपति Erdogan अमेरिका और यूरोप विरोधी माने जाते हैं, जबकि उनके प्रतिद्वंदी कमाल किलिचदारोग्लू का रुझान अमेरिका और यूरोप की तरफ है। आने वाले दिनों में Turkiye नेटो के साथ किस तरह का संबंध रखता है, यह भी इस चुनाव से पता चलेगा। खासकर इसलिए कि Erdogan के कार्यकाल में Turkiye ने नेटो का सदस्य रहते हुए रूस से एस फोर हंड्रेड खरीदा था, जो नेटो की नीति के विरुद्ध था। पर रूस और नेटो दोनों से नज़दीकी की वजह से Erdogan रूस और अमेरिका के टकराव के बीच कई बार उपयोगी साबित भी होते हैं। तो किस तरह का हुआ है चुनाव Turkiye में? Turkiye में एक साथ दो तरह के चुनाव हुए, एक तो राष्ट्रपति का और दूसरा वहां की संसद का। Turkiye की संसद में 600 सदस्य हैं। चुनाव में दो पार्टियां प्रमुख हैं। Erdogan की एके पार्टी, जिसे हिंदी में न्याय और विकास पार्टी कह सकते हैं, यही फिलहाल शासन में है। दूसरी पार्टी है सीएचपी, जिसे रिपब्लिकन पीपुल्स पार्टी कहा जा सकता है। Erdogan, जो खुद 2003 से 2014 तक Turkiye के प्रधानमंत्री रहे हैं, 2014 के बाद राष्ट्रपति बन गए और Turkiye में राष्ट्रपति प्रणाली की सरकार का गठन किया। उनकी सरकार इस्लाम की तरफ झुकी मानी जाती है और कहा जाता है कि Erdogan आधुनिक युग में इस्लामिक खलीफा के रूप में अपने आप को पेश करना चाहते हैं। इसके विपरीत उनके प्रतिद्वंदी किलिचदारोग्लू सेवानिवृत्त प्रशासनिक अधिकारी हैं। वे Turkiye को फिर से संसदीय प्रणाली की सरकार बनाने के पक्षधर हैं, जिसमें प्रधानमंत्री की भूमिका प्रमुख होती है। संसद के चुनाव में Erdogan को दो सौ छियासठ और किलिचदारोग्लू को एक सौ उनहत्तर सीटें मिली हैं। अन्य सहयोगियों को मिला लें तो Erdogan के पास 321 सीटें हैं। राष्ट्रपति Erdogan का यह आखिरी कार्यकाल है, क्योंकि उस देश में कोई तीन बार से ज़्यादा राष्ट्रपति नहीं बन सकता।
तो Turkiye का क्या महत्व है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में तुर्की को महत्वपूर्ण माना जाता है क्योंकि मुस्लिम बहुल देश होने के बाद भी वो नेटो का सदस्य है। इस्लामी दुनिया में यह आधुनिक और अपेक्षाकृत धर्मनिरपेक्ष देश के रूप में जाना जाता है, जहां खाने पीने और पहनावे पे कोई पाबंदी नहीं है। यह यूरोपीय संघ में शामिल होना चाहता है, लेकिन अंदरूनी भ्रष्टाचार के चलते यह यूरोपीय मानकों पर खरा नहीं उतरता। फिलहाल राजनीतिक तौर पर माना जाता है कि Turkiye की भूमिका रूस और अमेरिका के बीच की कड़ी के रूप में है। रूस यूक्रेन युद्ध के बीच में यूक्रेन को अनाज के निर्यात में छूट मिलने में Turkiye ने ही बीच बचाव कराया था। तो क्या होगा दूसरे दौर के चुनाव का नतीजा? फिलहाल वर्तमान राष्ट्रपति Erdogan ने उनचास दशमलव पाँच प्रतिशत मत पा लिए हैं, इसलिए इस बात की संभावना प्रबल है कि वे अगले 28 मई को होने वाले चुनाव में 50 प्रतिशत से एक अधिक वोट पाकर राष्ट्रपति बन जाएंगे। लेकिन इस बार उन्हें विपक्ष के प्रबल विरोध का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि Turkiye के इतिहास में पहली बार किसी राष्ट्रपति को चुनाव में दोबारा जाना पड़ेगा और संसद में भी विपक्ष काफ़ी प्रबल रहेगा। और भारत के साथ Turkiye के संबंधों पर क्या असर होगा? अभी पिछले दिनों Turkiye में आए भयानक भूकंप में भारत ने काफ़ी मदद की थी। वैसे भी Turkiye में भारत के प्रति मित्रवत भाव है, लेकिन कई बार जम्मू कश्मीर को लेकर राष्ट्रपति Erdogan के बयान से इस विश्वास को झटका लगा था। लेकिन कुल मिलाकर Turkiye के साथ भारत के संबंध काफ़ी अच्छे हैं और सरकार चाहे जिसकी भी हो, भारत के साथ द्विपक्षीय संबंधों पर असर नहीं पड़ेगा। तो आज की इस रिपोर्ट में इतना ही। नमस्कार।